कृपया वीडियो को पूरा देखिएगा, अधूरे ज्ञान से कोई लाभ प्राप्त नहीं होगा। नमस्कार मित्रों, आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है Astro Sach यूट्यूब चैनल पर। मित्र, और गुरुवार का दिन भगवान विष्णु जी को समर्पित माना जाता है। आज हम आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से चार लौंग का वह चमत्कार उपाय बताने जा रहे हैं जो आपके फूटी किस्मत को चमका सकती है। इस संसार का हर व्यक्ति यही चाहता है कि उसे माता लक्ष्मी जी की प्राप्ति हो और माता लक्ष्मी जी उसके घर पर हमेशा वास करे, लेकिन माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न कैसे करना है उसके बारे में अधिकतर लोग नहीं जानते। कहा जाता है जिस किसी व्यक्ति के ऊपर भगवान विष्णु जी की कृपा होती है तो उस व्यक्ति को माता लक्ष्मी जी की भी कृपा प्राप्त होती है। ऐसे में अगर आप गुरुवार के दिन का वह उपाय कर लेते हैं जो हमारे धर्म शास्त्रों में बताया गया है, तो भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त होगी, जिसके बाद आपके जीवन से गरीबी, दरिद्रता, कष्ट, परेशानी खत्म हो जाएगी। मित्रों, आज के इस भाग दौड़ जिंदगी में हर व्यक्ति पर्याप्त मात्रा में धन कमाना चाहता है ताकि वह अपने परिवार को हर तरह की खुशियां दे सके, लेकिन हमारे भारत में केवल बाईस प्रतिशत ऐसे लोग हैं जिनके पास बहुत सारा पैसा है। बाकी बचे हुए अठहत्तर प्रतिशत लोगों में से पंद्रह से बीस प्रतिशत लोग उपाय करके अपने दुर्भाग्य को सौभाग्य में बदल लेते हैं। बाकी जितने भी लोग होते हैं वह अपने जीवन में निराशा का शिकार हो जाते हैं। अगर आप भी चाहते हैं कि आपको निराशा का शिकार न होना पड़े तो गुरुवार के दिन का वह उपाय कर लीजिए जो हम आपको बताने जा रहे हैं। और अगर आप इस उपाय को कर लेते हैं तो यकीन मानिए भगवान विष्णु जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में आपके राहु केतु अच्छे हो जाएंगे और और आप जो भी कार्य करेंगे उस कार्य में आपको निश्चित रूप से सफलता प्राप्ति होगी। साथ ही साथ इसी उपाय से माता लक्ष्मी जी की कृपा मिलेगी, जिसके बाद आपके जीवन में धन की वर्षा होने लगेगी और आप तेज गति से उन्नति करेंगे। इसीलिए अगर आप भी इस चमत्कारी उपाय के बारे में जानना चाहते हैं तो आप हमारे इस वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिए और ध्यान से सुनते रहिए ताकि कोई भी पॉइंट मिस ना हो। मित्रों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको रोजाना ऐसे ही ज्ञानवर्धक और महत्वपूर्ण जानकारी मिलती रहे। साथ ही साथ पूरी श्रद्धा और विश्वास से कमेंट बॉक्स में जय भगवान विष्णु, जय माता लक्ष्मी जरूर लिख दीजिए। आइए अब जान लेते हैं कि आपको गुरुवार के कौन कौन से उपाय करने हैं। सबसे पहला उपाय है कर्ज मुक्ति और धन प्राप्ति का महा उपाय। अगर आप धन से संबंधित समस्याओं से परेशान हैं, आपके जीवन में धन आने के सारे मार्ग बंद हो चुके हैं या फिर आप कर्ज की समस्या से परेशान हैं, तो इस सरल से उपाय को कर लीजिए।
जो हम आपको बताने जा रहे हैं। तो आपको करना क्या है, ध्यान से सुन लीजिए। आपको दो साबुत लौंग लेना है और एक दीपक लेना है। दीपक लेने के बाद उस दीपक में चार बाटी और शुद्ध देसी घी डालना है। इतना करने के बाद आपको रात्रि के समय अपने पूजा घर में माता लगा में जी के कला चित्र के सामने बैठना है और सबसे पहले चार बत्ती वाले दीपक को जलाना है। दीपक जलाने के बाद उसमें आपको एक लौंग डालना है। एक लौंग डालने के बाद दूसरी लौंग को माता लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु जी के चरणों के बीच में रख देना है और माता लक्ष्मी जी के बीज मंत्र ओम श्री श्री एक नमः का जाप कम से कम 108 बार करना है और अपनी सारी मनोकामना बोलनी है। इतना करने के बाद आपको भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी के चरणों में रखे लोगों को लाल कपड़े या पेपर में रखकर उसे मौली धागे से बांध देना है और अपने बेडरूम में रख देना है। अगर आप इस उपाय को कर लेते हैं तो माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में चल रही धन से संबंधित सारी समस्या खत्म हो जाएगी और आपको कर से भी मुक्ति मिल जाएगी। दूसरा उपाय है भगवान विष्णु जी की कृपा प्राप्त करने का भाव पाए। अगर आप इस उपाय को कर लेते हैं तो आपके जीवन में आपके राहु केतु अच्छे हो जाएंगे और आप अपने जीवन में बहुत ही ज्यादा उन्नति करेंगे। तो आपको क्या करना है, ध्यान से सुन लीजिए। आपको गुरुवार के दिन संध्या साढ़े पाँच बजे के बाद किसी भी समय नहा धोकर अपने भी की पीपल वृक्ष के पास जाना है, लेकिन पीपल वृक्ष के पास जाने से पहले आपको एक घी का दीपक और पांच लौंग लेकर जाना है और सबसे पहले पीपल वृक्ष के पास दीपक जलाना है और उस दीपक में एक लौंग डाल देना है। एक लौंग डालने के बाद जो चार लौंग बचेंगे उन्हें पूर्व दिशा में फेंक देना है और पीपल वृक्ष की तीन बार परिक्रमा करनी है। लेकिन परिक्रमा करते समय आपको भगवान विष्णु जी के बीज मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का जाप करना है। अगर आप बड़े गुरुवार के दिन केवल इतना कर लेते हैं तो भगवान विष्णु जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में चल रही तमाम प्रकार की समस्याओं से आपको मुक्ति मिल जाएगी। आपके राहु केतु अच्छे हो जाएंगे और आप जो भी निर्णय लेंगे उस निर्णय से आपको फायदा ही फायदा होगा। तीसरा और अंतिम उपाय एक ऐसा उपाय है जिसे अगर आप कर लेते हैं तो आपके जीवन में में धन दौलत सुख समृद्धि की आपको प्राप्ति होगी। तो इसके लिए आपको क्या करना है, ध्यान से सुन लीजिए। आपको गुरुवार के दिन रात को सोने से पहले एक लाल कपड़ा लेना है और उसका प्रेमी एक मुट्ठी चावल, तीन काली मिर्च, दो लौंग, दो इलायची और एक रुपए का एक सिक्का रखना है।
है और उसे मौली धागे से बांध देना है। फिर आपको उस कपड़े को ले जाकर झाड़ू के नीचे रख देना है और अगले दिन यानी शुक्रवार के दिन 9 बजे के बाद उस कपड़े को उठाकर अपने धन रखने वाले स्थान में या अलमारी में रख देना है। इस उपाय को करने के बाद माता लक्ष्मी जी के वाड़ से आपके जीवन में धन का आगमन चारों दिशाओं से होने लगेगा और जो धन आएगा वह धन टिकने भी लगेगा। इसीलिए गुरुवार के दिन इन उपायों को जरूर कीजिए, इससे आपकी फूटी किस्मत चमक जाएगी। मित्रों, आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।